नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल अल्टिमेट नौलेश पर दोस्तों हम सब लोग इस बात को बहुत अच्छे जानते हैं कि क्रोना वाइरस ने किस तरह से दुनिया भर में आतंक मचा रखा है पिछले लगबग दो सालों से दुनिया भर के अंदर क्रोना वाइरस के कोहराम को देखा जा रहा है जिसके कारण से बहुत से लोगों को कई प्रकार की परिशानी हुई है तो साथी साथ बहुत से लोगों ने अपनी जान भी गवाई है लेकिन दुनिया के बहुत से देशों के वैग्जानिकों ने अपनी कड़ी मेहनत और प्रयासों से आखिरकार कुरोना वायरस की वैक्सिन को बना vaisrum के खिलाफ सबसे कारगर और अंतिम हतियार माना जा रहा है दुनिया के अलग-अलग देशों में अलग-अलग वैक्सिन को कई स्टेज की ट्रायल होने के बाद मंजूरी दी गई जिसके कारण से आज दुनिया के अलग-अलग देशों में अलग-अलग टीके लगाय जा रही है। लेकिन इसके साथ कई लोगों पर क्रोना वायरस की वैक्सिन के गंभी रियक्षन भी देखने को मिले हैं, जिसके बाद उन लोगों को कई प्रकार की समस्चाओं का और तकलीफों का सामना करना पड़ा है। क्रोना वैक्सिन से जुड़े रियक्शन का एक ऐसा ही मामला लंदन में देखने को मिला है जहाँ पर 19 साल की कौटनी की वैक्सिन लेने के बाद अचाना की तबियत खराब होने लगी और कौटनी के शरीर पर वैक्सिन के रियक्शन भी दिखने लगे। की नसे अंदर से फट गई है जिस कारण से उन में से ब्लड बहने लगा है जिसके कारण से कौटनी को पूरे चार हफते तक हॉस्पिटल में एड्मिट रहना पड़ा कौटनी ने अपनी स्टोरी को फेस्बुक पर शेर करते हुए लोगों से इस बात को कहा है कि अगर वो पूरा पैर पूरी तरह से नीला पड़ गया था कुछ ऐसा ही दर्द वो अपनी पीट और बहां के साथ भी मैसूस कर रही थी क्योंकि इस एरी की नसे भी फट गई थी जिस कारण से ब्लीडिंग हो रही थी कौटनी ने अपनी स्टोरी को फेस्बुक पर शेर करते हुए ल दुनिया के बहुत से देशों में क्रोना वैक्सिन के अलग-अलग साइड इफेक्ट और रियक्शन को देखा गया है लेकिन इसके बाबजूद भी क्रोना वैक्सिन को से बताया जा रहा है क्योंकि क्रोना वैक्सिन ही क्रोना से लड़ने का अंतिम और सबसे कारगर हतियार है डॉक्टर्स ने इस बात को कहा है कि कुरोना वैक्सिन लेने से किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं है हाँ वैक्सिन अलग-अलग लुगों के साथ अलग-अलग रियक्ट करती है और यह उनकी बोडी के सिस्टम पर निर्भर करता है दुनिया में मौझूद कोई भी को हराने का अंतिम और कारगर हत्यार है अगर आप लोग वैक्सिन नहीं लगाएंगे तो हमारा देश यूही कुरोना से लड़ता रहेगा और हमारे देश को आर्थिक के सासत कई प्रकार के अन्यन नुकसान भी जिनने पड़ेंगे इसलिए अपनी बारी आने पर वैक्सिन जरूर लगवाएं अपनी आज की इस वीडियो में इतना ही